नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Eicher 485 का full review करेंगे और पूरी डिटेल से जानेंगे इस tractor के बारे में। वहीं दोस्तों, हम ये भी जानेंगे इस tractor के बारे में कि क्यों ये tractor लोग इसे इतना पसंद करते हैं और क्यों इतना डीजल खपत में आगे है Eicher 485। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम full review करेंगे और पूरी डिटेल में जानेंगे इस tractor के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वहीं दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम full review करेंगे और पूरी डिटेल में जानेंगे। वहीं दोस्तों, सबसे पहले हम Eicher 485 के इंजन के बारे में बात करें तो दोस्तों, हमको इसमें एक 45 एचपी का एक शक्तिशाली इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि अपनी पूरी पावर 2150 रेटेड आरपीएम पे डिलीवर कर देता है। वहीं दोस्तों, आगे हम बात करें इसके फ्यूल पंप की तो हमको इसमें बॉश कंपनी का इनलाइन पंप मिलता है, जो कि तीन सिलेंडर में आता है। वहीं दोस्तों, आगे हम बात करें इसके इंजन सीसी की तो उनतीस सीसी का एक दमदार इंजन देखने को मिल जाता है इस tractor में। आगे बात करें दोस्तों इसके कूलिंग सिस्टम की तो हमको इसमें एयर कूल्ड ये इंजन मिलता है। वहीं दोस्तों, एयर फिल्टर की हम बात करें तो four stage oil bath type का एयर फिल्टर हमको देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों, आगे हम बात करें इसके पावर स्टीयरिंग की तो दोस्तों हमको इसमें डुअल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है, जो कि 45 एचपी कैटेगरी tractor के हिसाब से काफ़ी हद तक बेहतर होता है। वहीं दोस्तों, हम इसके क्लच की बात करें तो दोस्तों हमको इसमें डुअल और सिंगल क्लच दोनों का कंपनी ऑप्शन दे रही है, आप जो चाहें वो ले सकते हैं। वहीं दोस्तों, ब्रेक में भी ऐसा ही है, आपको ऑयली मस और ड्राई टाइप का ऑप्शन देती है कंपनी, उसमें भी आप जो चाहें वो ले सकते हैं। वहीं दोस्तों, आगे हम बात करें इसके गियर बॉक्स की तो हमको इसमें कांस्टेंट मैक्स गियर बॉक्स मिल जाता है और इसमें भी हमको ऑप्शन मिलता है, आप साइड गियर वाला भी ले सकते हैं, आप सेंट्रल गियर वाला भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, एक साइड आपको लो हाई और एक साइड आपको वन टू थ्री फोर और रिवर्स देखने को मिल जाता है, यानी आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स के साथ ही Eicher 485 का गियर बॉक्स आता है। वहीं दोस्तों, आगे हम बात करें इस tractor के इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की तो हमको दोस्तों इसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात होती है, क्योंकि पहले इसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर डिजिटल नहीं आता था। अब कंपनी इसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देने लगी है, जो कि रात के वक्त में और ज़्यादा बेहतर रहता है देखने के लिए। वहीं दोस्तों, हम इसके हाइड्रोलिक की बात कर लें तो दोस्तों हमको इसमें एडीडीसी टाइप की हाइड्रोलिक मिल जाती है, जो कि हमको जो काली वाली जो लीवर मिलता है वो पोजीशन के लिए रहता है और जो पीला वाला जो लीवर रहता है वो ड्राफ्ट के लिए रहता है। तो हमको एडीडीसी टाइप की हाइड्रोलिक मिल जाती है। साथ ही में हमको इसमें साइड शिफ्ट गियर बॉक्स का ऑप्शन भी मिलता है। तो ये बहुत काफ़ी हद तक अच्छी बात होती है पैंतालीस एचपी कैटेगरी tractor के हिसाब से। तो वहीं दोस्तों, हम पीछे बैकेंड की बात कर लें तो हमको पीछे की साइड हम हाइड्रोलिक की बात करें तो हमको एक 1850 केजी की दमदार हाइड्रोलिक कैपेसिटी मिल जाती है, जो कि कोई भी इम्प्लीमेंट चलाने के लिए काफ़ी हद तक बढ़िया रहती है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि पीछे जो हाइड्रोलिक है वो हमको बहुत बेहतर मिलती है और काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा कैपेसिटी वाली भी मिल जाती है पैंतालीस एचपी कैटेगरी tractor के हिसाब। वहीं दोस्तों, हम इसकी पीटीओ के बारे में बात करें तो दोस्तों हमको इसमें अड़तीस एचपी की एक दमदार पीटीओ देखने को मिल जाती है, जो कि हम इसकी पीटीओ आरपीएम की बात करें तो 540 आरपीएम और हमको रिवर्स और मल्टी स्पीड वाले डुअल मोड आरपीएम भी देखने को मिल जाते हैं इस tractor में। तो दोस्तों हमको इसमें डिस्ट्रीब्यूटर भी कंपनी ऑप्शन देती है, आप चाहें तो आप डिस्ट्रीब्यूटर भी लगवा सकते हैं इस tractor में। वहीं दोस्तों हमको इस tractor की हाइड्रोलिक में थ्री पॉइंट सेंसिंग वाला लिंकेज मिल जाता है, जिसकी मदद से हमारी सेंसिंग को हम हार्ड सॉइल या सॉफ्ट सॉइल में अच्छे से हमारे हिसाब से सेट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आगे इस tractor के बारे में हम टायर साइज़ों की बात कर लेते हैं। वहीं दोस्तों हम इसके पिछले टायर की बात करें तो दोस्तों हमको इसमें चौदह नौ अट्ठाईस का और तेरह छः अट्ठाईस का कंपनी ऑप्शन दे रही है, आप जो चाहें वो टायर ले सकते हैं। वहीं अगले टायर की बात करें तो हमको छः सोलह का ही ऑप्शन मिलता है, आप छः सोलह के ही ले सकते हैं अगले टायर। वहीं दोस्तों हम इसके कलर की बात करें तो दोस्तों हमको कंपनी दो कलर का ऑप्शन देती है, एक रेड कलर का और एक सिल्वर कलर का। तो दोस्तों आप जिस कलर में ख़रीदना चाहते हैं आप ख़रीद सकते हैं। तो वहीं दोस्तों हम बात करें इस tractor को लोग इतना पसंद क्यों करते हैं, तो दोस्तों उसका एक ही कारण है, क्योंकि इस tractor का माइलेज काफ़ी हद तक बेहतर है, इसलिए लोग इसे इतना लेना पसंद करते हैं, ख़रीदना पसंद करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। और आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है।